भारत को मंदिरों का देश यूँ ही नहीं कहा जाता है। यहाँ हजारों की संख्या में मंदिर हैं और कुछ तो बेहद ही प्राचीन भी हैं। आज हम आपको एक ऐसे ही प्राचीन मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं। मार्बल से बना यह मंदिर ताजमहल से भी खूबसूरत और पुराना है। ये मंदिर इतना खूबसूरत है कि इसे लोग दुनिया के सात अजूबों से बिल्कुल भी कम नहीं मानते। यहाँ शिल्प सौंदर्य का बेजोड़ खजाना देखने को मिलता है। इस मंदिर को दिलवाड़ा जैन मंदिर या देलवाड़ा मंदिर के नाम से जाना जाता है। असल में यह पाँच मंदिरों का एक समूह है, जो राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में स्थित है। इन मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी के बीच हुआ था। दिलवाड़ा जैन मंदिर को राजस्थान का ताजमहल भी कहा जाता है। यह मंदिर राजस्थान के इकलौते हिल स्टेशन माउंट आबू में स्थित है। दरअसल यह मंदिर पाँच मंदिरों का समूह है। इस मंदिर का शिल्प और इसका वास्तुशिल्प इतनी सजीव है कि देखकर ऐसा लगता है कि मंदिर का वास्तुशिल्प अभी बोल उठेगा। इस मंदिर में सफेद मार्बल का इस्तेमाल कर अद्भुत वास्तुशिल्प को उकेरा गया है। दिलवाड़ा जैन मंदिर का निर्माण ग्यारहवीं और तेरहवीं शताब्दी ईस्वी में विमल शाह द्वारा करवाया गया था और यह ढोलका के जैन मंत्रियों वास्तुपाल तेजपाल द्वारा डिजाइन किया गया था। गुजरात के वडनगर के बेहद कुशल इंजीनियरों और कारीगरों ने निर्माण किया था। 1500 वास्तुशिल्प वाला यह अनोखा मंदिर 1200 मजदूरों ने 14 साल में बनाया। इसके निर्माण में जो भी मजदूर लगे थे, उन्हें मजदूरी के रूप में सोना और चांदी दिया गया था। मजदूरी के तौर पर संगमरमर पर काम करने से निकले चूरे के बराबर सोना तोलकर दिया जाता था। फिर चौदह साल के बाद हर मजदूर करोड़पति हो चुका था। दिलवाड़ा जैन मंदिर वस्तुतः पाँच मंदिरों का समूह है। इन मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच में हुआ था। मंदिर का एक एक हिस्सा ऐसा तराशा हुआ है, मानो ऐसा लगता है कि यह अभी बोल उठेगा। दिलवाड़ा जैन मंदिर को राजस्थान का मिनी ताजमहल भी कहा जाता है और दिलवाड़ा जैन मंदिर देश के उन पाँच मंदिरों में शुमार होता है, जिसके निर्माण को अब भी रहस्य माना जाता है। इस मंदिर के बारे में यह कहा जाता है कि जब इसका निर्माण शुरू हुआ तब यहाँ घना जंगल था। इतने भारी भरकम संगमरमर और मार्बल के पत्थर को हाथी द्वारा लाया गया था। जैन मंदिरों की वास्तुकला नगर शैली से प्रेरित है और प्राचीन पांडुलिपियों का एक संग्रह है। दिलवाड़ा मंदिरों में एक ही आकार के पाँच मंदिर शामिल हैं।
और ये सभी एकल मंजिला हैं। सभी मंदिरों में कुल 48 स्तंभ हैं, जिनमें विभिन्न नृत्य मुद्राओं में महिलाओं की सुंदर आकृतियां हैं। मंदिर का मुख्य आकर्षण रंगा मंडप है, जो गुंबद के आकार की छत है। इसकी छत के बीच में एक झूमर जैसा ढांचा है और पत्थर से बनी विद्यादेवी की सोलह मूर्तियां हैं, जो ज्ञान की देवी हैं। नक्काशी के अन्य डिजाइनों में कमल, देवता और अमूर्त पैटर्न शामिल हैं। दिलवाड़ा मंदिर में पांच समान रूप से मंदिर बने हुए हैं, जिनके नाम है विमल वसाही, लूना वसाही, पित्तलहर, पार्श्वनाथ और महावीर स्वामी मंदिर है। यह मंदिर क्रमश भगवान आदिनाथ, भगवान ऋषभभो, भगवान नेमिनाथ, भगवान महावीर स्वामी और भगवान पार्श्वनाथ को समर्पित हैं। इन सभी मंदिरों में से हर एक मंदिर में मंडप, गर्भगृह, एक केंद्रीय कक्ष और अंतरतम गर्भगृह जहां भगवान का निवास माना गया है। इन मंदिरों में नवचौकी है, जो नौ सजावट वाली छतों का एक समूह है। कुछ अन्य संरचनाओं में कीर्ति स्तंभ और हाथीशिला भी है, जो अपने जैन मूल्यों और सिद्धांतों को बताता है। विमल वसाही मंदिर पहले जैन तीर्थंकर भगवान आदिनाथ को समर्पित है। इस मंदिर का निर्माण 1021 में गुजरात के सोलंकी महाराजा विमल शाह ने करवाया था। लूना वसाही मंदिर का निर्माण 1230 में किया गया था। यह मंदिर 22वें जैन तीर्थंकर भगवान नेमिनाथ को समर्पित है। इस मंदिर को 1230 में दो पोरवाड़ भाई वास्तुपाल और तेजपाल द्वारा बनवाया गया था। पित्तलहर मंदिर यहाँ का तीसरा प्रमुख मंदिर है, जो जैन तीर्थंकर भगवान ऋषभदेव को समर्पित है। इस मंदिर का निर्माण भीम सेठ द्वारा किया गया था। पार्श्वनाथ मंदिर एक तीन मंजिला इमारत मंदिर है, जो सभी मंदिरों की सबसे ऊंची इमारत है। इसे मंडली द्वारा एक में तेईसवें जैन तीर्थंकर भगवान पार्श्वनाथ के समर्पण के रूप में बनवाया था। 1582 में निर्मित महावीर स्वामी मंदिर 24वें जैन तीर्थंकर भगवान महावीर स्वामी के समर्पण के रूप में बना है। ऐसे और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।